Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की आज कैबिनेट की बैठक करेंगे। एक सप्ताह के बाद फिर से कैबिनेट की बैठक की जाएगी, जिसमें कई एजेंडों पर मुहर लग सकती है। नीतीश कुमार की कैबिनेट बैठक आज मुख्य सचिवालय की कैबिनेट हॉल में शाम साढ़े चार बजे से की जाएगी। इससे पिछले कैबिनेट की बैठक में पाँच सितंबर को की गई थी, जिसमें बत्तीस एजेंट पर मुहर लगी थी। तो वहीं नीतीश कुमार के तरफ से बुलाए गए इस कैबिनेट की बैठक को लेकर सभी विभाग के मंत्री और अधिकारियों को सूचना दे दी गई है। इस कैबिनेट बैठक को लेकर युवाओं में काफी उम्मीद जताई जा रही है। युवा वर्ग को उम्मीद है कि इसमें दारोगा बहाली समेत कई अन्य मुद्दों पर मंजूरी मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। इससे पहले मुंगेर में मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के निर्माण के लिए एक अरब इक्यावन करोड़ तेरह लाख संतानवे हजार रुपए की कैबिनेट में स्वीकृति दी गई थी। तो वहीं शिक्षक दिवस के मौके पर हुई कैबिनेट बैठक में गोपालगंज में राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय के निर्माण के लिए निन्यानवे करोड़ सत्तर लाख से ज्यादा रुपए की स्वीकृति भी दी गई। इसके अलावा पटना विश्वविद्यालय में जी प्लस सात बालिका छात्रावास एवं स्टाफ क्वार्टर की जी प्लस थ्री के निर्माण के लिए एक अरब तिरसठ करोड़ साठ लाख उनतीस हजार की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई। उधर बिहार कारा सेवा तत्कालीन उप महानिरीक्षक कारा एवं सुधार सेवाएं बिहार पटना संलग्नन सहित खुदीराम बोस केंद्रीय कारा मुजफ्फरपुर शिवेंद्र प्रियदर्शी की सेवा से बर्खास्तगी पर भी मुहर लगाई गई थी। आज फिर कैबिनेट की बैठक में कई एजेंडों पर मुहर लग सकती है, लेकिन सबकी नज़र नौकरी और रोजगार को लेकर सरकार क्या फैसला लेगी उस पर रहेगी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज फिर से कैबिनेट की बैठक करने जा रहे हैं। एक सप्ताह बाद फिर से ये कैबिनेट की बैठक की जाएगी, जिसमें कई एजेंडों पर मुहर लग सकती है। नीतीश कुमार की कैबिनेट बैठक आज मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में शाम साढ़े चार बजे से होगी। इससे पिछले कैबिनेट की बैठक में पाँच सितंबर को हुई थी, जिसमें बत्तीस एजेंडों पर मुहर लगी थी। तो वहीं नीतीश कुमार के तरफ से बुलाए गए इस कैबिनेट की बैठक को लेकर सभी विभाग के मंत्री और अधिकारियों को सूचना दे दी गई है। इस कैबिनेट बैठक को लेकर युवाओं में काफी उम्मीद जताई जा रही है। युवा वर्ग को उम्मीद है कि उसमें दरोगा बहाली समेत कई अन्य मुद्दे पर मंजूरी मिलने की भी उम्मीद जताई जा रही है। जी हां, आपको बता दें कि आज नीतीश कुमार की कैबिनेट की बैठक है। ये कैबिनेट की बैठक शाम साढ़े चार बजे सचिवालय के हॉल में की जाएगी, जिसमें कई एजेंडों पर मुहर लग सकती है। पिछली कैबिनेट में बत्तीस एजेंडों पर मुहर लगी थी, तो वहीं आज सबकी निगाहें नौकरी और रोजगार पर टिकी है।